Hello friends, आज के इस वीडियो में हम लोग इस ब्लू स्टार स्प्लिट एसी के आउटडोर यूनिट के इंटरनल पार्ट्स को समझेंगे। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये ब्लू स्टार की हमारी 1.5 टन की आउटडोर यूनिट है और इस यूनिट में किस तरह से काम होता है इसको समझना है, जिससे नए लोग, जो लोग इसको अंदर से समझना चाहते हैं, उनको इससे बड़ा फायदा होगा। हम ये देख रहे हैं यहाँ पर हमारे पास कंप्रेसर मौजूद है और इस कंप्रेसर की ये डिस्चार्ज लाइन है। तो जब ये कंप्रेसर चल रहा होता है तो इसकी डिस्चार्ज लाइन से हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर की वेपर रेफ्रिजरेंट निकलती है और यही वेपर रेफ्रिजरेंट आ जाती है कंडेंसर में। और ये कंडेंसर कॉइल जो है, यहाँ से ये हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर की वेपर हवा की ठंडक से ठंडी होके हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर की लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है और ये लिक्विड इस जगह से आती है और यहाँ पर इस फिल्टर से होकर गुजरती है, जिससे इस हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर की लिक्विड को ये यहाँ से नमी और जो भी इसके अंदर गंदगी होती है उसको ये रोक लेता है। उसके बाद ये हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर की लिक्विड हमारी कैपिलरी ट्यूब में जाती है और जब ये कैपिलरी ट्यूब में इन करती है, जो जो ये आगे बढ़ती है इसका प्रेशर ड्रॉप होता जाता है और ड्रॉप होते हुए जितने लो प्रेशर की जरूरत है उसी हिसाब से ये कैपिलरी लगी होती है। इस तरह से कैपिलरी से निकलते हुए जो रेफ्रिजरेंट है वो हमारी हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर की लिक्विड की जगह लो प्रेशर लो टेम्परेचर की लिक्विड में कन्वर्ट होके आती है और ये लिक्विड लाइन ये हमारे टू वे वाल्व से कनेक्ट होती है, जहां से लिक्विड रेफ्रिजरेंट यानी लो प्रेशर लो टेम्परेचर की लिक्विड रेफ्रिजरेंट पाइप के जरिए इंडोर यूनिट में चली जाती है और इंडोर यूनिट में वहां से रूम की एयर की हीट को एब्जॉर्ब करती है और जब वहां कूलिंग कॉइल में हीट एब्जॉर्ब होता है तो जाने वाली लो प्रेशर लो टेम्परेचर की liquid low pressure low temperature की वेपर में कन्वर्ट हो जाती है और वही वेपर इंडोर यूनिट से सक्शन लाइन के जरिए आती है इस जगह पर। जब ये यहां से कनेक्ट होती है तो यहां से लो प्रेशर लो टेम्परेचर की वेपर इस सक्शन लाइन से होती हुई इस जगह इन करती है और यहां इसका एक्यूमुलेटर दिखाई दे रहा है कि अगर इस पाइप के जरिए लो प्रेशर लो टेम्परेचर की वेपर के अलावा कुछ लिक्विड भी आती है तो यह एक्यूमुलेटर उस लिक्विड को रोक लेता है और फाइनली इस कंप्रेसर के अंदर सिर्फ और सिर्फ लो प्रेशर लो टेम्परेचर की वेपर जाती है। तो इस तरह से आउटडोर यूनिट में किस तरह से गैस का सर्कुलेशन होता है, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अभी तक चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो जरूर कर लें और ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरी आने वाली सभी नॉलेजेबल वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thanks for watching.